पब्लिक एशय टीम ने परशान पब्लिक एक मुहिम शुरू की है जिसमें हम समाज के हर उस आम जनता के जरूरत मन लोगों को मदद करते हैं जिन लोगों को वास्तविक में उनकी जरूरत होती है या वो बहुत ज्यादा परशान होते हैं पब्लिक एश्या की टीम लोगों की प्रशासन से मदद कराती है और उनको इनसाफ दिलाने के लिए पब्लिक के साथ जुड़कर पब्लिक को साथ लेकर उनकी मुहिम को पब्लिक से जोड़ने का काम करती है। पब्लिक एश्या पहुचे वहां जहां ना पहुचे सारा जहां जी हां यह हमारी एक छोटी सी कोशिश है समाज में जरूरतमन लोगों को मदद कराने की। आप सबके सयोग के साथ हम इस मुहिम को जरूर काम्याब बना पाएंगे और हर जरूरतमन को उसकी परिशानी से निकाल पाएंगे पब्लिक एशिया पहुचे वहाँ, परिशान पब्लिक हो जहाँ नमस्कार में पूजा मिश्रा आप देखें हैं पब्लिक एशिया निउस देश में फैली कोरोना वाइरस महामारी ने पूरी अर्थवेवस्ता को अस्तवेस्त कर दिया है जिसका खामियाजा हमारे देश के श्रमिक मजदूर भाईयों को उठाना पड़ रहा है श्रमिक एवं मजदूरों को उनके घर जाने की जो मुहीम कुत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदित्यनाच जी ने श्रमिको एवं मजदूरों को उनके घर पहुँचाने की जिस मुहीम की सुरुवात की है ट्रेने और बसे उपलग्ध कराई गई हैं वह कितना कारगर सिद्ध हो रही हैं, चलिए जानते हैं इस खबर के विस्तार से. तरदन महीं बिल रहा है यहां से, विक्या करें, कैसे जाएंगे, पहिंदर जाओ तो अधर बाड़र के पोज़े, तो पुलिस बारता है, यहोपी केले कोई बोले, ट्रेन महीं चेलेगा, यहारो जारखान के चल रहा है, सुर्फ ट्रेन, अपनातिन होगा, अपनातिन होगा, सर, आप जल्दी से जल्द सरकार को तक कि हमारी लाब बात पहुंचाएं, हम लोग इदर किस तरीका के जी रहे हैं, हम लोगों को मालूम है, इदर से जब परमिशन सर, उसके पास सर, कोई आपिस में जाओ, बोलता है, इदर से कोई सुब्दा नहीं, जो तुमारा सरकार व करें, हम लोग सरकार के पास जाएं, हम लोग किस से बात करें, यहां से आपिस लोग से बात करते हैं, हम लोग कोई परमिशन ही नहीं देता है, ना कोई बस की सिफदा है, ना कोई ट्रेन की सिफदा है, हम लोग भूखे मर रहे हैं, कैसे मर रहे हैं, बाडर पे जाओ, इद लोग परिशान नजर आए वे लोग अपने गाउं जाना चाहते हैं पर अभी तक उन्हें कोई सुलब सुविदा उपलब नहीं हुई है आंध्रप्रदेश के एक ऐसे ही हताश परिशान व्यक्ति ने यह बताया कि जब से लॉकडाउन है आंध्रप्रदेश से राजिस्थान बिहार जहरखन की ट्रेने तो जा रही हैं पर यूपी की ट्रेन यहां से नहीं निकाली गई साथ ही उनका यह भी कहना है कि जब उन्होंने प्रशासन की मदद मांगी तब उन्होंने कहा कि हमें यह कहकर वापस कर दिया गया कि जब ट्रेने चलेंगी तब आपको फोन कर देंगे लेकिन 15 से एक महिना हो गया अभी तक फोन नहीं आया और अभी रहने की भी कुछ खास व्यवस्थन नहीं है तो ये है हमारे देश के परेशान मजदूर जो सरकार से ये गुहर लगा रहे हैं कि उन्हें सभी सुविधात दी जाएं और जल से जल कोई व्यवस्था कर उन्हें उनके घर यूपी भिजवाया जाएं और रोचा खबरों के यूँ ही जुड़े रहे हमारे साथ और हां हमें सब्सक्राइब करना ना भूले नीचे दिये बेल आइकन को जरूर